कि नमस्ति दोस्तों पीटे चहसौट पर फिर देंबर आपका स्वागत है और आज की स्पड़ी सब्सक्राइब बात करने के वाल happens कि मेंटेनेस के Beast कि Stir कर दें और मेंटेनेस क्यों करना चाहिए तो मेंटेनेस का सौट बसें बात करें तूमेंटेनेस मेंटनेस में बाग होता है कि जो भी मेंटनेस किया जाता है उसे हम प्लाइन करके करते हैं और उन्पलाइन मेंटनेस करते हैं इसमें plan maintenance में भी चार भाग होते हैं जो पहला भाग ह vapor प्रोवेंटी मेंटेनेस दूसरा भाग है प्रोडिक्टी मेंटेनेस तीसरा भाग है ब्रेकडाउन मेंटेनेस और चोथा भाग है सब्सक्राइब चार पर करके प्लैन मेंटेनेस में आप मेंटेनेस का भाग समझ सकते हैं भाग है इसका चार जिसे हम अलग-अलग टाइम और अलग-अलग पोजिशन में करते हैं सबसे पहले बात करूं कि प्रोवेंटी मेंटनेस क्या है और प्रोवेंटी मेंटनेस कब करते हैं उसे कैसे करना चाहिए तो प्रोवेंटी मेंटनेस करने का विकली मंत्री टाइम होता है जो टाइम आप उसे नकी किये रहते हैं या फिर क तरे को आपको करना पड़े तो मंतली साइकल होता है इसके बाद से अरली साइकल होता है जैसे जैसे आपके इंजिनेर या फिर कोई जो उसके मेन होते हैं जो मशीनों के रख रखाव करने के लिए जो आदमी होते हैं उनके इसाप से अपना एक टाइम बनाया होता है या फिर वो भूधी आकर वोग टाइम पूरा होने पर वोग मैंटर्थ करें जाते हैं वो नहीं करते हैं तो वह म condemn he उस टाइम के बीच में आपको मेंटर्थ कर देना होता है तो फिर फरवेंटी मेंटर्थ Me में यह सब होता है दूसरा है प्रोडिक्टी मेंटेरंस प्रोडिक्टी मेंटेरंस में क्या होता है कि आपको मशीनों पर जाके मशीनों को अपजर करके और उसका जो भी कमी होता है उसे हम सही करते हैं जो प्रोडिक्टी मेंटेरंस में होता है और उसे करते कैसे माली जैसे मा प्राब्लम है यह दर सांटार आई या फिर यह तूटने वला यह घीस गया है या खुछ ऐसे प्राब्लम आपको अभ्जर करके उसे किया जाता है जो प्रोडिक्टिंग्नेंस में होता है ब्रेकड़ाय क्या होता है कि सदनली जब मशीन में कोई पार्स टूट गया कुछ पार्स रिप्लेस करना है या कोई भी प्रावलम सदनली हो गया जो ब्रेकड़ान मेंटेनस में आता है और सदनल मेंटेनस में क्या होता है आपको एक बार सदनल मेंटेनस करना पड़ता है और मेंटेनस करने से फायदा यह होता है कि अगर आप प्रोडिक्टिम यम्टेनेस और प्रोविंटिम टायम ट2 से घडाया तो आपको ब्रेकदानौ नशाने का बहुत इसका आईटम है जो भी मशीनों का आइटम है वो कम से कम वन फिच्टू पिच्ट जो भी पार्च ज्यादा खड़ा होता है उसे आपको लेएकर रखना पड़ता है इस्टॉक में तभी आप रोड्यूक्ति मैंटनेस में काम कर सकते हैं यह दोनों मैंटनेस जो है घास करके क बागो भी सप्ति रहेगा और सही टाइम से आपका जो भी काम है वह अच्छी तरीका से काम करेंगे और आपका quality भी क्वालटी भी टिफेक्ट नहीं होगा जिसमें आपका quality भी मसीन से जो भी बीडियो अप्लोड करते हैं कमा सकता है जा है प्लांट में जाए मेकनिकल है या कोई है किसी वी तरह से आप्त में काम कर रहे हैं या या ति कोई अपने काम कर रहे हैं तो हमारे सब्सक्राइब हो सकता है इसके लिए हमरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छा लगी तो वीडियो को लाइक जरू कीजिएगा पस आज के लिए इतना ही और मेरे को आसा हो कि मैंटरंस के बारे में आप कुछ समझ गए होंगे और अगर आपको मेरे वीडियो से कुछ सेखने को मिला या फिर हमा आपको आपना राय देजी तो आज के लिए बस इतना ही फिर में लेगा है तो नए वीडियो के सारा चाहते के लिए बैंद रहा है